असलाम वरेक्रम नाजरीन मैं हूँ साहिफ अली इलम सीकों मैं आपको खुशामदीद कहता हूँ सहे लफसल की बुक है अकांटिंग क्लास है विकम पार्ट तू और उसका चैप्टर है डिवेंचर बॉंड और ट्यूंड आज हम प्रॉब्लम नंबर थर्टीन सॉफ करेंगे So, the company has 12% outstanding debentures of Rs25,000,000 on 01st Jan 2010 The company pays interest on 30th June 31st December It purchases is, handle się on the ventures of Rs25,000 at Rs97x interest on 30 April 2010 प्रुझ होसी drowned दल होसी जे स्टेमें ज़त ए्याचिर कि आपования। सबसे पहली हम एंट्री करेंगे जब कॉंपनी अपने ही डिबेंचर्स पर्चेस करेंगी 25,000 के 97 रुपीज के और यह एक्सिंट्रस्ट है एक्सिंट्रस्ट का मतलब है कि यह जो अमॉट पे की जा रही है इसमें इंट्रस्ट की अमॉट शामिल नहीं है इंट्रस्ट की कल्कुलेशन अलहदा से करेंगे तो पर्चेस के जा रहे हैं 25,000 के टोटल थे पर वैल्यू पे इसको हम डिवाइड करते हैं 100 पे तो हमारे पास यह पार वैल्यू है इसको यह टोटल डिबेंचर्स हैं को हम मल्टिप्लाइ करेंगे 97 से तो इतने पैसे के हम डिवेंचर्स खरीद रहे हैं और इंट्रस्ट हम पार पे कल्कुलेट करेंगे 25,000 मल्टिप्लाइबाइब 12 परसेंट उसके ओपर डिवेंचर्स के ओपर इंट्रस्ट है यह टोटल इंट्रस्ट आ गया हमने 30 अपरिल को यह परशेज किये गये हैं तो जैनुरी से लेके अपरिल तक 4 months बनते हैं तो हम इसको मल्टिप्लाइ करेंगे 4 से और डिवाइड कर देंगे 12 पे 24250 इंट्रेस अन इंट्रस और डेंट्रस आगेड टावजर्स एडशां की नट्रेशन हम इसको देड्वेंगे नीट्रेसेयं परचेस्ज केंगे इनग देंएड और डुटी 20usz आगजेशं फिर एक्स कुरुपी Willis, Sum, Benuce & Daleks Un, Interests के हम Entry करते हैं Interests on Depentures Account – Debit, To Bank Account – Credit, And Interests on Own Depentures Account – Credit, Being Interest on Depentures and Interests Saved on Own Depentures. Total हमारे पास थे 250,000 के Depentures Outstanding थे, 12% के उपर रेड था, और six months का हमने charge करना है तो total interest की amount हमारे पास है यह interest की जितनी भी amounts हैं यह हम working में अलाइदा से भी find करेंगे interest on debentures total interest है 14,000 bank account 13,500 और interest on own debentures यानि कि यह save हो रहा है interest 500 रुपीज नेक्ट हम एंट्री पास करेंगे जब owned debentures पर्चेस किया जाएंगे on 1st September 2010 owned debentures account रुपीज 24,000 interest on debentures account 500 and bank account 25,500 रुपीज बेंग पर्चेस आफ 25,000 on debentures at रुपीज 98 कम इंट्रस्ट कम इंट्रस्ट का मतलब है यह जो हम पे कर रहे हैं amount इसमें interest की जो पेमेंट करनी थी वो वली amount भी शामिल है हमने 25,000 के debentures से इनको हम पार वैल्यू पे डिवाइड करेंगे तो हमारे पास टोटल debentures आगे 250 और परचेज कितने के किये हैं 94,000 के 94 रुपीज के sorry 98 रुपीज के 24,500 रुपीज और यह जो 24,500 रुपीज हम पे कर रहे हैं इसमें interest की वैल्यू भी शामिल है next हम entry करेंगे जब interest की payment की जाएगी हम debentures की recording इस तरह करेंगे 31 December 2010 debentures account debit bank account credit interest on own debentures credit bank interest on debentures and interest saved on own debentures 14,500 तोटल इंको हमांट है और यह हम working में find करेंगे 12,000 जो हमने payment की है वह है और 2500 हमारे own interest interest on own debentures यानि के यह वाला जो interest है यह saved किया गया है यह income हुई है अब हम interest की amount को transfer करेंगे profit and loss account में तो सबसे पहले हम entry करेंगे debentures account debit own debentures account credit and capital reserve account credit being own debentures are cancelled वो जो 30th April को हमने debentures खरीदे थे 25,000 के उनको cancel कर दिया गया है तो cancellation की यह entry है जो पहले liability थे debentures liability खतम हुई है लहाजा debentures को debit कर दिया गया है और own debentures जो 24,250 हमने pay किये थे 97 part debentures के हिसाब से वो हमने cancel कर दिये और capital reserve में transfer कर दिया वो जो profit अब हम entry करेंगे interest को transfer करने की interest जब expense को हम transfer करेंगे तो profit and loss account debit हो जाएगा और interest on debentures account credit हो जाएगा being interest on debentures transfer to profit and loss account यह इसकी हम relation लिखेंगे Rs.30,000 debit and 30,000 credit और जो own debentures के उपर interest हमने save किया है वो चुंके यह income है और income को जब हम transfer करते है profit and loss account में तो income debit हो जाती है profit and loss account credit हो जाता है हम entry pass करेंगे interest on own debentures account debit and profit and loss account credit being interest on own debentures transfer to profit and loss account Rs.3,000 debit and 3,000 credit अब हम working करेंगे interest की तो सबसे पहले हम working करेंगे 2010 के first six months की जो interest की calculation है debentures interest on 30th June 2010 on Rs.25,000 on Rs.25,000 12% for two months वो 500 रुपीज था हमार वो revenue था क्योंके यह own debentures के ओपर interest था हम इसको calculate कर लेते है 25,000 उसकी value थी हम इसको multiply करेंगे rate of interest से यह total interest आ गया पूरे साल का हमने two months का calculate करना है तो हम two से multiply करेंगे 12 पे divide कर देंगे 500 रुपीज हमारे पास on debentures पे interest है और जो remaining है हमारे पास 2,25,000 25,000 के तो हमने purchase कर लिये थे जो remaining outstanding थे 2,25,000 उनके ओपर six months का interest चार्ज होगा on 2,25,000 add 12% for six months 2,25,000 इसको हम multiply करेंगे rate of interest से और six months का हम charge कर लेंगे interest तो 13,500 हमारे पास six months का interest आ गया next हम charge करेंगे ये in total जो amount है 14,000 है उसमें से 500 रुपीज हम save कर रहे हैं और 13,500 payment की जा रही है debentures interest on 31st December 2010 अब next half year के लिए हम calculate करेंगे on on rupees 25,000 12% for six months जो हमने पहले खरीदे थे April में उनके ओपर हम six months का चार्ज करेंगे इंटरस्ट 25,000 उनकी वैल्यू थी multiply करेंगे हम rate of interest से और multiply करेंगे six divided by twelve तो ये हमारे पास six months का interest आ गया next हम charge करेंगे जो खरीदे गए थे हम September को 1st September 2010 हमने 25,000 के debentures और परचेस किये थे तो हम इसकी भी calculation करेंगे on rupees 25,000 at 12% for four months ये चार माँ के लिए अपने पास रखे थे लहाज़ा हम इसके ओपर चार माँ की interest की calculation करेंगे इसको हम multiply करेंगे rate of interest से तो हमारे पास total interest आ गया इसको हम multiply करेंगे four से और divide कर देंगे twelve पे हमारे पास four months का interest आ गया और जो remaining amount है outstanding है total थे हमारे पास two lakh fifty thousand के twenty five thousand के हमने 30th April को purchase किये और twenty five thousand के first September को purchase किये गये थे यानि के total fifty thousand के purchase कर लिये गये है remaining amount है two lakh rupees अब दोला के ओपर भी हम six महीने का interest charge कर लेंगे on rupees two lakh at twelve percent for six months तो हम calculate कर लेते हैं two lakh multiply by rate of interest multiply by six divided by twelve तो twelve thousand rupees हमारे पास interest की amount आ गई second half year के लिए ये payment करनी है हमने और ये दोनों amounts यानि के 2500 हमारे पास revenue है ये interest हमने save किया है मजीद अची वीडियो देखने के लिए हमारा चैनल ilmc को subscribe करें शुक्रियान आजरीन आए ट्सक्की वीडियो नहीडियो ये तब था आए जब आए आए शवा आए लेतना आए आए